Hello friends, welcome to our new video of GTL infrastructure which is an penny stock. तो फ्रेंड्स पिछले कुछ वीडियो में हम कंटिन्यूसली जो है बात कर रहे हैं कि 5G technology आने वाली है, टेलीकॉम सेक्टर में फिर से एक बड़ा रिवॉल्यूशन आने वाला है। तो रिवॉल्यूशन क्या है? वो 5G technology है। और यहाँ पे रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने एक शेयर के बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दी थी और उस शेयर का नाम था इंडस टावर। और मैंने बोला था वो क्वालिटी स्टॉक है और 5G technology आने के बाद उस स्टॉक में काफ़ी अच्छे जो है रिटर्न्स देने की कैपेबिलिटीज़ है, काफ़ी अच्छी तेज़ी आने वाली है। और उसी वीडियो के एंड में जैसे मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि इसी बिजनेस से रिलेटेड एक पेनी स्टॉक भी मैं आप लोगों के साथ लेके आऊँगा और आप जो है उस वीडियो को ज़रूर देखना। तो यही वो वीडियो फ्रेंड्स, GTL इंफ्रास्ट्रक्चर और इंडस टावर का बिजनेस अगर हम देखेंगे तो सेम बिजनेस है। ये टावर रेंटल बेसिस पे देते हैं टेलीकॉम कंपनीज को। तो GTL इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बड़ा सर्कल है फ्रेंड्स इनका भी। और रिसेंटली ये जो कंपनी है काफ़ी ज़्यादा जो है लॉसेस में चल रही है, उसी की वजह से जो है इस कंपनी के शेयर में जो है हमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। मैं आप लोगों को इसका ऑल टाइम हाई अगर दिखाऊंगा फ्रेंड्स तो 106 रुपीज़ था और इसका ऑल टाइम लो 0.15 था, जो कि अभी फ़िलहाल ट्रेड कर रहा है 1.30 पे। तो फ्रेंड्स रिसेंटली हमने देखा कि TTML एक ऐसा शेयर था जो वन रुपीज़ से लेके लगभग 100x के रिटर्न प्लस दे चुका था। तो क्या GTL इंफ्रास्ट्रक्चर वैसा कर सकता है? क्या GTL इंफ्रास्ट्रक्चर भी 100x के रिटर्न दे सकता है? वो सारी चीज़ें हमें जो है यहाँ पे समझनी पड़ेगी सबसे पहले। तो मैं एक वन बाय वन जो है पॉइंट्स कवर करूंगा। उससे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगा प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स और ऐसे ही पेनी स्टॉक्स जो किस तरीके का पोटेंशियल रखते हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके। हम क्वालिटी स्टॉक्स की भी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन देते हैं फ्रेंड्स, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है आपके एनालिसिस में। तो फ्रेंड्स सबसे पहली अगर बात करेंगे फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देखिए 2022 का जो बजट था वहाँ पे जो है गवर्नमेंट ने काफ़ी ज़्यादा जो है रूरल एरियाज को डेवलप करने की बात की थी, जहाँ पे Akash optic fibres, Tejas networks, GTL infra, HFCL, तो इनका भी नाम लिया गया था। उनमें से एक शेयर है GTL Infra, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा पेनी स्टॉक है, वन रुपीज़ के आसपास मिल रहा है। और रूरल ऑप्टिक फाइबर फोकस मतलब क्या है फ्रेंड्स, गवर्नमेंट चाहती है कि जो 5G technology आएगी वो रूरल एरियाज यानी जो विलेजेस है इंडिया के अक्रॉस सारी तरफ जो है वो टेक्नोलॉजी फैला दी जाए और जो है रूरल एरियाज की डेवलपमेंट भी स्टार्ट हो जाए। तो उसी की वजह से जो है फाइबर ऑप्टिक केबल्स लगने वाले हैं। और अगर हम रूरल एरियाज़ की बात करते हैं डेवलपमेंट की तो हमें वहाँ पे टावर्स भी लगने वाले हैं। तो GTL इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी उस बिजनेस में है और ये शेयर जो है फ्रेंड्स काफ़ी इम्प्रेसिव और काफ़ी लो प्राइजेस के रेट्स पे है। तो फ्रेंड्स ये रही ये सारी चीज़ें कि ये वहाँ तक जाएगा नहीं जाएगा। गवर्नमेंट की तरफ से तो काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट दिया गया है बजट 2022 में। अगर 5G technology आती है और GTL infrastructure काफ़ी प्रॉपरली जो है अगर वोडाफोन आइडिया, एयरटेल, जियो और अब हम बात कर रहे हैं कि अदानी ग्रुप भी यहाँ पे एंटर कर सकता है, तो अदानी ग्रुप को भी इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत लगेगी। अगर अदानी ग्रुप GTL infrastructure को प्रेफर करता है उनके टावर यूज़ करने के लिए, तो GTL infrastructure मल्टीबैगर बन सकता है। तो फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट यही चीज़ है अभी GTL infrastructure के लिए कि कोई एक बड़ी टेलीकॉम कंपनी जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छे कॉन्ट्रैक्ट जो है GTL infrastructure के साथ करे। अगर ये होता है तो ही ये शेयर मल्टीबैगर बन सकता है, नहीं तो इस शेयर में हमेशा जो है रिस्क बनी रहेगी। क्यों मैं ये बोल रहा हूँ रिस्क बनी रहेगी? क्योंकि रिसेंट के सारे क्वार्टर्स अगर आप देखोगे तो सारे इनके निगेटिव है। यहाँ पे अगर आप देखोगे रिसेंट क्वार्टर की बात करेंगे हम मार्च के, तो 853 करोड़ का जो है यहाँ पे लॉस हुआ था इनको। अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को फाइनेंशियल स्टेटस भी दिखा दूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनका नेट इनकम जो है कंटिन्यूसली तुम जो है निगेटिव ही देख पाओगे। 2013 से लेके 686 करोड़ का निगेटिव था, वो हमने देखा है बढ़ते हुए अभी रिसेंटली 1474। तो इतने बड़े लॉसेस से बाहर निकलने के लिए काफ़ी इम्प्रेसिव जो है GTL infrastructure को कॉन्ट्रैक्ट्स लगेंगे टेलीकॉम कंपनी से रिलेटेड। तो यहाँ पे आप देख सकते हो GTL Infrastructure Limited is an independent telecom company, tower company. The company is engage in providing telecom towers on shared basis to multiple telecom operator. तो फ्रेंड्स बीएसएनएल को भी देते हैं ये। तो ऐसे ही अगर GTL infrastructure 5G के बाद जो है काफ़ी अच्छे रिटर्न अगर दे पाया तो ये बहुत बड़ा मल्टीबैगर होगा, लेकिन उनको कॉन्ट्रैक्ट्स मिलना बहुत ज़रूरी है। मैं बार-बार इस पॉइंट पे बोल रहा हूँ। तो मेरे शेयर जो है ये जो शेयर मैंने इसलिए कवर किया फ्रेंड्स क्योंकि मैं क्लोजली मॉनिटर कर रहा हूँ इसको। अगर GTL infrastructure को अच्छे कॉन्ट्रैक्ट्स मिलते हैं लीडिंग टेलीकॉम कंपनी से तो उससे रिलेटेड क्विकली अपडेट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। लेकिन तब तक जो भी यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनको मैं बोलना चाहूँगा मिनिमम पैसा इसमें इन्वेस्ट करना, थोड़ी बहुत अमाउंट ही लगाना ताकि जो है वो रिस्क में ना रहे। अगर आप बहुत बड़ी अमाउंट लगाओगे और अगर GTL infrastructure जिस तरीके से लॉस में चल रही वैसे ही चलती रही, कोई बड़ा सपोर्टिव हैंड नहीं मिला GTL infrastructure को, तो ये शेयर भी बाकी पेनी स्टॉक के तरह जो है बहुत जो है लॉसेस क्रिएट कर सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे और एक चीज़ जो मुझे बहुत पर्सनली निगेटिव लगी GTL infrastructure के बारे में जो है प्रमोटर्स होल्डिंग। यहाँ पे आप देखिए फ्रेंड्स प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है 3.39% है। यहाँ पे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की अगर आप बात करोगे तो 49.94% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन यहाँ पे होल्डिंग रखते हैं। फॉरेन इंस्टीट्यूशन की अगर आप बात करेंगे तो 1.38% फॉरेन इंस्टीट्यूशन और सेकेंड लार्जेस्ट जो यहाँ पे शेयर होल्डर है वो 45.35 वो है हमारे रिटेल इन्वेस्टर्स। तो प्रमोटर की होल्डिंग मुझे कम लगती है, इसलिए मुझे इतना अच्छा नहीं लगता है ये पर्टिकुलर शेयर। लेकिन एक छोटा सा शेयर जो पेनी स्टॉक है, पॉसिबिलिटी बनती है अगर 5G technology में ये शेयर चल जाता है तो काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकता है। उसी एक पॉइंट के बेसिस पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और फ्रेंड्स फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, इस शेयर का खुद का एनालिसिस कीजिए, उसके बेसिस पे ही बाय डिसीजन लीजिएगा और प्लीज़ मिनिमम ही अमाउंट लगाना, यानी लॉस हुआ तो आप उसको बेयर कर पाओ। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स इस पेनी स्टॉक के बारे में। Thank you for watching this video. आने वाले कुछ वीडियोस में मैं और पेनी स्टॉक्स जो है कवर करूंगा जो शायद आप लोगों ने कभी नोटिस नहीं किए होंगे। उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए। Thank you for watching this video.